बजट को लेकर पहले काफी लोगों ने यहाँ पर अलग-अलग एक्सपेक्टेशन लोगों की सेट कर दी, रिटेल इन्वेस्टर्स को यहाँ पर एक सातवें आसमान तक पहुंचा दिया कि भैया ये कंपनियां हैं जो बहुत ज़्यादा बम्पर रिटर्न्स दे सकती हैं। अब मैं यहाँ पर उन पे कमेंट्स करने के लिए नहीं बैठा हूँ, लेकिन मेरा काम ये है कि कोई भी चीज़ पे पहले बात करना सही नहीं होता है, उचित नहीं होता है, जिसकी जानकारी हमें पूरी तरह से नहीं हो। इसलिए पोस्ट बजट वाली सीरीज में मैंने दो वीडियोस क्रिएट करने का यहाँ पर प्रयास किया है। पहले वीडियो में मैंने हाईलाइट्स को कवर किया और as a stock market investor आपके लिए क्या इन है, यानी कि कहाँ पर अपॉर्चुनिटीज हैं, वो सारी चीज़ें मैंने उन हाईलाइट्स में कवर की हैं कि इन पॉइंट्स की वजह से कौन से सेक्टर्स को यहाँ पर बेनिफिट मिलेगा, और उसके साथ मैंने अपने लिमिटेड नॉलेज के हिसाब से कुछ स्टॉक्स एज ए एग्जाम्पल भी कवर किए। लेकिन हमेशा चीज़ों को रैशनल होकर देखना चाहिए, यानी कि सिक्के के दोनों साइड्स के हिसाब से देखना चाहिए। इसीलिए मैं एक लो लाइट पर भी ये वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ। मैंने उस वीडियो में भी आपके साथ प्रॉमिस किया था कि मैं लो लाइट पर वीडियो क्रिएट करूंगा, तो इसीलिए मैंने इस पूरे टॉपिक को दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया। ये वीडियोस खास करके उनके लिए हैं जो स्टॉक मार्केट में एक्टिव इन्वेस्टिंग करते हैं, ताकि इस इंफॉर्मेशन से वो अपने पोर्टफोलियो में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मेकओवर कर पाए, क्योंकि मेकओवर करना बेहद ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, खास करके अगर आप पर्सनल फाइनेंस के इस वास्ट फील्ड में काम कर रहे हो तो। तो शुरू करते हैं इस इंटरेस्टिंग वीडियो को, आइए मिलकर सीखते हैं। तो जो पहली लो लाइट है दोस्तों, वो कहीं ना कहीं ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के लिए थोड़ी कितनी नेगेटिव लगी मुझे, जहां पर एडिशनल दो रुपए की एक्साइज ड्यूटी अनब्लेंडेड फ्यूल पर लगा दी गई। अब डेफिनेटली ये जो चीज़ है ये ऑयल मार्केटिंग कंपनीज के लिए नेगेटिव है, और अगर हम उदाहरण के लिए कुछ कंपनीज को यहाँ पर देखें इसी सेक्टर की, यानी कि ऑयल मार्केटिंग कंपनीज की, तो वहाँ पर बीपीसीएल लिमिटेड, एचपीसीएल लिमिटेड और आईओसी लिमिटेड। अब मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ ये कंपनियां बुरी है, लेकिन यहाँ पर मैं ये कहने का एक प्रयास कर रहा हूँ कि यहाँ कॉशियस होने की ज़रूरत भी है। एग्रेसिव अगर आप इसमें एसआईपी कर रहे हो, इन्वेस्टिंग कर रहे हो, तो आपको कहीं ना कहीं एक स्टेप बैक लेने की शायद ज़रूरत पड़ सकती है, क्योंकि ये जो इम्पैक्ट है ये आगे चल के कंपनियां कैसे एब्जॉर्ब करती है या पास आउट करती है, वो चीज़ें देखने के बाद ही एक नई स्ट्रेटेजी को डेवलप किया जा सकता है। और पहले ही दोस्तों इस सेक्टर के ऊपर क्रूड ऑयल के वॉलेटिलिटी का भी एक बहुत बड़ा खतरा रहता ही है, जिस वजह से इस फाइनेंशियल ईयर में मुझे ऐसा लगता है, यानी कि जो अपकमिंग फाइनेंशियल ईयर है उसमें मुझे ऐसा लगता है कि कमोडिटी डिपेंडेंट वाली जो कंपनियां हैं वहां पर थोड़ा कितना कॉशियस रहकर काम करना चाहिए। और अगर मेकओवर करना ही है तो यहाँ पर जो हाईलाइट्स वाला वीडियो मैंने बनाया था उसको आप एज अ रेफरेंस ले सकते हो और अपने पोर्टफोलियो का एक मेकओवर कर सकते हो। अगले लो लाइट की तरफ बढ़ते हैं, जो है एडिशनल डंपिंग ड्यूटी को लेकर स्टेनलेस स्टील और एलॉय स्टील पर, और इसके वजह से जिस सेक्टर पर इंपैक्ट आएगा वो है स्टेनलेस स्टील मेकर्स पर। और यहाँ पर अगर कुछ स्टॉक्स की बात करें तो Jindal stainless limited, Jindal stainless Hisar limited.
ये दो कंपनियाँ मुझे कहीं ना कहीं ऐसी लग रही है कि इस समय अगर आप प्रॉफिट में हो तो ज़रूर सोचिएगा उसे लॉक करने के लिए, और नई पोजीशंस कोई भी थोड़ा सा आपको कॉशियस होकर ही क्रिएट करनी है। इस पॉइंट की वजह से कंपनियाँ डूब नहीं जाएँगी दोस्तों, मैं ऐसा कहने का बिल्कुल प्रयास नहीं कर रहा हूँ, लेकिन काफ़ी निवेशक ऐसे होते हैं जिन्हें मेकओवर करना होता है अपने पोर्टफोलियो का, जो ये चाहते हैं कि टाइम टू टाइम इंफॉर्मेशन को रिव्यू कर कर, एक्सेस कर कर वहाँ पर एक वो सूझबूझ के साथ अच्छा डिसीजन भी ले सके। तो उस वजह से मैं इस वीडियो को क्रिएट कर रहा हूँ, क्योंकि मेकओवर दोस्तों बहुत ज़रूरी होता है। आपकी जो भी फाइनेंशियल सिचुएशन है ना, वो आपके बिहेवियर का ही एक परिणाम होती है। और अगर इसके लिए आपको दिक्कत लगती है तो यहाँ पर एक बुक मैं रिकमेंड करना चाहूँगा आपको, द टोटल मनी मेकओवर. इस बुक का जो प्रोग्राम है दोस्तों, वो आपके व्यवहार को बदलकर खुद को कर्ज और पैसे की चिंताओं से मुक्त करने के लिए डिजाइन किया गया है। मंथली बजट को कैसे फॉलो करना है, कितना अफोर्ड कर सके उतना ही कैसे खरीदना है और कर्ज को कैसे खत्म करना है, इन सारी चीजों के बारे में आपको इस बुक के माध्यम से बहुत ही अच्छी जानकारी मिलेगी। ये बुक आपको हिंदी लैंग्वेज में भी मिल जाती है और मजेदार बात यह है कि ये बुक केवल आप पढ़ नहीं सकते हो, सुन भी सकते हो। जी हाँ, ऑडियो फॉर्मेट में भी आप इस बुक का एक्सेस ले सकते हो और इसको मुमकिन किया है KukuFM ने। KukuFM जो एक इंडिया का लीडिंग ऑडियो बुक प्लेटफॉर्म है, जहां आपको हजार घंटे से ज्यादा का ऑडियो कंटेंट मिल जाता है, वो भी इन्वेस्टिंग, फिक्शन और नॉन फिक्शन जैसी सभी कैटेगरीज में। इसकी प्ले स्टोर की रेटिंग 4.5 ज्यादा है। KukuFM ऑडियो लर्निंग के माध्यम से लोगों के जीवन में एक बहुत ही बड़ा बदलाव ला रहा है। KukuFM पर आप ऑडियो बुक्स अपने रीजनल लैंग्वेज में सुन सकते हैं और क्योंकि ये ऑडियो फॉर्मेट में है तो चाहे आप ट्रैवल कर रहे हो, घर पे हो, काम कर रहे हो, साइमल्टेनियसली आप बुक्स के नॉलेज को एंजॉय कर सकते हो, यूज कर सकते हो बिना एक्स्ट्रा डेडिकेटेड टाइम को खर्च किए हुए। तो KukuFM की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों, जरूर आप ट्राई कीजिए। चीजें यहाँ पर खत्म नहीं होती है। पहले 250 लोगों को मिलेगा 50% का डिस्काउंट अगर वो कोड यूज करते हैं SN50, और इस कोड के माध्यम से आपको बड़ी आसानी से डिस्काउंट प्राप्त हो जाएगा, जिसके माध्यम से आप इस नॉलेज के भंडार को पूरी तरह से अनलॉक कर सकते हैं। जरूर चेकआउट कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में KukuFM की लिंक आपको मिल जाएगी, उसी लिंक से आपको कोड यूज करके साइन अप करना है और सबसे पहले टोटल मनी मेकओवर वाला ही बुक पढ़ना है। अब बढ़ते हैं अगली लो लाइट की तरफ, जो मुझे नेगेटिव लगी है मेथनॉल और एसिटिक एसिड को लेकर, जो है कस्टम ड्यूटी का घटना मेथनॉल और एसिटिक एसिड पर। अब यहाँ पर जो ये इंपैक्ट है वो पड़ेगा सीधा सीधा फर्टिलाइजर प्रोड्यूसर्स पे, यानी कि जो भी एसिटिक एसिड का प्रोड्यूसर्स हैं, जो भी प्रोड्यूस करते हैं, उन पर ये कहीं ना कहीं नेगेटिव इंपैक्ट पड़ सकता है। और इसके लिए जो कंपनीज यहाँ पर है वो है Gujarat Narmada valley fertilizers and chemicals limited. अब इस पर्टिकुलर सेगमेंट में ना मुझे एक ही कंपनी रडार पर मिली अगर आपके पास भी इस पॉइंट के वजह से जो इम्पैक्ट है किसी कंपनी पर आ सकता है उसका नॉलेज है तो उसे कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा, क्योंकि मैंने जितना समझा मेरे हिसाब से उसमें मुझे ये एक ही कंपनी रडार पर मिली है। देखिए, जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहा कि हमें हमेशा रैशनल होकर ही चीज़ों को समझना है, रीड बिटवीन द लाइंस करनी है कि बजट की ऐसी कौन सी पॉइंट्स है जिससे हमें फ़ायदे हो सकते हैं, कौन से ऐसे सेक्टर्स हैं जिन्हें फ़ायदे हो सकते हैं, और धीरे धीरे अपने सूझबूझ के हिसाब से जब करेक्शन के मौके मिले तो वहाँ पर एक्विजिशन करना चाहिए। जब उछाल का मौका मिले तो जहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि आपको मुझे लगता है कि ये कॉशियस रहना चाहिए तो तभी वहाँ पर बेचना चाहिए। तुरंत वीडियो देखकर पोजीशन हल्की नहीं कर दीजिएगा। मुनाफे में बैठे हो तो रिव्यू कीजिए। इन पॉइंट्स की वजह से इम्पैक्ट आपको भी लगता है कि अगर आ सकता है, आगे भी अपनी रिसर्च कीजिए, क्योंकि छोटे से वीडियो में एक पूरी कंपनी की तो रिसर्च नहीं कर सकते, मोटा मोटा सेक्टर की बात कर सकते हैं, उसके बाद उस कंपनी के कितने बिजनेस वर्टिकल्स है और इस वर्टिकल से कितना उनके पास इनकम जनरेट होता है या कितना डिपेंडेंसी है, वो चीज़ें भी देखनी होती है। तो वो रिसर्च आप ज़रूर कीजिएगा। जितना मुझे मेरे लिमिटेड नॉलेज के हिसाब से लगा मैंने उतना आपको बता दिया कि मैं कॉशियस हूँ इन सारी कंपनीज पे फाइनेंशियल ईयर 23 के लिए। बाकी आपकी जो राय है वो आप नीचे कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस देखना अगर आपको पसंद है तो मेरे आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी नहीं जाइएगा। और क्विक और ईजी अपडेट्स के लिए आप हमारा Telegram ग्रुप जो बिल्कुल भी फ्री है, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उसे जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि आपको forthcoming dividends, upcoming bonus, splits, इन सब की जानकारी आसानी से प्राप्त भी हो सके। इसी के साथ करते हैं इस इंफॉर्मेटिव वीडियो को यहीं पर कंक्लूड। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में। तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।